8.1.6 सूचनाओं का आवागमन, उद्धिपन एवं प्रतिक्रिया, Transmission of Information, Stimulus and Responses विभी ने बहाय एवं आंतरिक स्रोतों से कई प्रकार की सूचनाएं हमारे शरीर को अलग-अलग तरीके से प्रभावित करती रहती है इस प्रकार की सूचनाओं को हम उद्धिपन कहते हैं यदि हम इनके प्रती-प्रतिक्रियाएं व्यक्त नहीं कर पाते तो यह हमारे लिए कई तरह से नुकसान दे हो जाता है उदाहरण के लिए किसी गरम बरतन पर हाथ लग जाए तो तुरंद हाथ हट जाता है गरमी का उद्धिपन बरतन से हाथों की सम्वेधी कोशिकाओं को मिलता है यहां से सम्वेधी तंत्रिकाओं, सेंसरी नियूरोन द्वारा यह मेरु रज्जु तक पहुंचता है वहीं से प्रतिक्रिया फ्रेरग तंत्रिकाओं, मोटर नियूरॉन द्वारा, हाथ के पेशी उतक के संकुचन और फैलाओं को इस प्रकार प्रभावित करतिये की हाथ हट जाता है इस संपोन प्रक्रिया अर्थात उद्धिपन से प्रतिक्रिया तक को प्रतिवर्तिक्रिया रिफ्लेक्स एक्षन कहा जाता है प्रतिवर्तिक्रियाओं का नियंत्रन आम तौर पर मेरु रज्जु द्वारा होता है यदि उप्रोक्त उधारन में प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं होती तो क्या होता? बर्तन गरम हो तो आप सावधानी पूर्वक काम करते हैं क्या मस्तिश्क की इसमें कोई भूमिका होती है? क्रिया कलाप एक में आपने छड़ी को आँखों से देख कर हाथ से पकड़ने का प्रयास किया आपको प्रक्रिया शुरू करने का संकेत कानों से मिला आखों और कानों से प्राप्त सूचना या उद्धिपन के प्रती आपने हाथ के द्वारा प्रतिक्रिया व्यक्त की गई अर्थात इन तीनों अंगों के तालमिल से ही आप छड़ी को पकड़ पाए सोचकर बताईए इन तीन अंगों के अलावा शरीर के और कौन से अंग इस प्रतिक्रिया में भाग लेते हैं यहां आखों वा कानों से मेरु रज्जू या मस्तिश के तक सूचना ले जाने वाली तंत्रिकाएं समेधी तंत्रिकाएं हैं जबकि मेरु रज्जू या मस्तिश के से हाथ की मान स्पेशियों तक प्रतिक्रिया करने के लिए सूचना पहुंचाने वाली तंत्रिकाएं, प्रेरग तंत्रिकाएं हैं इनके बीच जुडाओ या तो सीधे साइनेफ से द्वारा या अन्य तंत्रिकाओं द्वारा होता है यदि हम इस क्रिया कलाप में हो रही प्रक्रिया में सुचनाओं का मार्ग दर्शाने का प्रयास करें तो यह इस प्रकार होगा क्या आप जानते हैं? कई बार डॉक्टर घुटने के जोड़ पर रबर की हतोडी से हलकी चोट कर दर्द और दबाओ के अनुवह का पता लगाने की कोशिश करते हैं यह दर्द और दबाओ पेशियों से सम्वेदी तंत्रिकाओं के द्वारा मेरु रज्जु तक फिर मेरु रज्जु से प्रेरग तंत्रिकाओं के द्वारा पेशियों तक पहुँचता है सम्वेदी और प्रेरग तंत्रिकाओं में सीधा संपर्क साइनेप्स द्वारा होता है पैर के उपरी हिस्से की पेशियों में संकुचन वा निचले हिस्से में फैलाओ होने से पैर एक जटके से आगे की तरफ उचलता है मेरे रज्जू से सूचना मस्तिश के तक अन्य तंत्रिकाओं द्वारा पहुँचती है और दर्द का अनुभा होता है इस प्रकार की कुछ अन्य प्रतिवर्ती क्रियाओं के उधारन सोच कर लिखें अचानक सुई चुबने से हाथ एक जटके से हट जाता है इस प्रतिवर्ती क्रिया में कौन-कौन से अंग काम कर रहे हैं सूचना के आवागमन का मार्ग बनाए